hindi व्याकरण के अंतर्गत आज जिस विषय को हम लेकर आए हैं वो है विशेषण। विशेषण क्या है, इसके विषय में आज हम चर्चा करेंगे और इससे संबंधित जो व्याकरणिक नियम है वो जानेंगे। इसका क्या महत्व है, उद्देश्य है, या फिर ये क्या है, या फिर इसकी ज़रूरत क्या है और इसके नियम, ये सारी चीज़ें हम जो है किसी भी व्याकरण से संबंधित किसी भी विषय की जानकारी लेने के लिए हमें जानना बहुत ज़रूरी है। तो हम इससे संबंधित सारी जानकारी लेंगे और एक शब्द में अगर हम ये बोले कि विशेषण क्या है, तो विशेषण यानी कि विशेषता, विशेषता यानी कि जो विशेषता बताने वाले शब्द होते हैं। और विशेषता किसकी किसकी बताई जाती है? संज्ञा की भी बताई जाती है, सर्वनाम की भी बताई जाती है और क्रिया की भी बताई जाती है। लेकिन जो विशेषण होते हैं वो सिर्फ संज्ञा और सर्वनामों की विशेषता बताते हैं और जो क्रिया की विशेषता बताते हैं उनको क्रिया विशेषण बोलते हैं, जो इस भाग में नहीं बल्कि हम जब अविकारी नियमों को पढ़ेंगे जिसके अंतर्गत व्याकरण, hindi व्याकरण के अन्य नियम आते हैं, तब उसके बारे में जानकारी ली जाएगी। लेकिन यहाँ पर ये क्लियर करना बहुत ज़रूरी है कि जो विशेषण होते हैं वो सिर्फ संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताते हैं। क्रिया की भी विशेषता का प्रयोग किया जाता है, लेकिन उनकी जो विशेषता बताते हैं वो क्रिया विशेषण कहलाते हैं। तो इसलिए अब यहाँ पर इतनी बात तो हमने क्लियर कर ली कि जो विशेषण है वो क्या है, विशेषता बताने वाले शब्द है और व्याकरणिक नियम है। और साथ ही ये संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताने वाली, बताने वाले नियम को दिखाता है। तो यहाँ पर दो इतनी बातें हमने क्लियर कर ली। आगे अब इससे संबंधित हम नियमों को जानेंगे। संज्ञा एवं सर्वनाम की विशेषता बतलाने वाला जो शब्द है वो विशेषण कहलाता है। विशेषण के प्रयोग से व्यक्ति वस्तु का यथार्थ स्वरूप तो प्रकट होता ही है, साथ ही भाषा की प्रभावशीलता भी बढ़ जाती है। दो बातें यहाँ पे समझें आप। यथार्थ स्वरूप प्रकट करता है। मैं बोलूँ कि यह पुस्तक अच्छी है, यह पुस्तक कठिन है, तो अच्छी और कठिन शब्द जो है इसकी विशेषता बता रहे हैं। अब हम यहाँ पर ये फोकस नहीं करेंगे कि यह नेगेटिव है या फिर पॉजिटिव है। यह पुस्तक कठिन है, मैं इसकी यहाँ पर विशेषता बता रही हूँ कि ये पुस्तक कठिन है। अब ये कठिन जो है इसकी विशेषता बताता है, तो ये विशेषण शब्द हो गया। अब हमें इसकी यहाँ पर बिल्कुल भी जानने की जरूरत नहीं है कि ये नेगेटिव है या पॉजिटिव है, ये विशेषता बता रहा है उसकी, अब चाहे जैसी भी विशेषता बता रहा हो। तो इसलिए यहाँ पर ध्यान देने की बात है कि ये जो इसका जो यथार्थ स्वरूप है वो किसी भी चीज़ का प्रकट करता है कि पुस्तक आखिर कैसी है, कठिन है, सरल है, अच्छी है, सुंदर है, बेकार है। तो ये इसके वास्तविक स्वरूप को बताएगा, हमें इसके जो सच्चाई है वो सामने लाएगा। सच्चाई यानी कि जो वो वास्तव में है वो चीज़ें हमें बताएगा। दूसरी बात कि ये भाषा की प्रभावशीलता को बढ़ाएगा। जब मैंने ये बोला कि ये पुस्तक कठिन है, तो ये यह पुस्तक है, सबको पता है पुस्तक है, लेकिन मैंने बोला ये कठिन है या फिर ये सुंदर है या टफ है या फिर बेहतरीन है। ये सारी बातें जब इसकी विशेषता के रूप में पेश की जाएंगी तो इससे क्या होगा, इसके बारे में हमें और भी ज़्यादा डिटेल्स मिलेंगी। तो ये इसकी भाषा की प्रभावशीलता को पेश करेगा और साथ में हमें चीज़ों की डिटेल में जानकारी देगा। तो विशेषण का भी उतना ही महत्व है हमारे हिंदी व्याकरण के अंतर्गत। इसी के लिए इससे संबंधित जो व्याकरणिक नियम है वो हमारे सामने पेश किए जाते हैं और इसलिए इनकी ज़रूरत पड़ती है हमें। अब आपको यहाँ पर विशेषण क्या है और इसकी ज़रूरत क्या है, इसके उद्देश्य क्या है, इसका हमारे लाइफ में क्या यूज़ है, ये सारी चीज़ें आप जान चुके हैं। अब बाकी बातें आएंगी इसके, इससे संबंधित नियमों को जानने की, जो हम आगे बढ़ते हुए अभी जानेंगे। परिभाषा क्या है इसकी? ऐसे शब्द जो संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बतलाते हैं विशेषण कहलाते हैं। संज्ञा और सर्वनामों की ही क्यों बताते हैं ये हम आपको बता चुके हैं। आगे बढ़ते हैं। विशेषण जिस शब्द की विशेषता बतलाता है वह शब्द विशेष्य कहलाता है। यानी जब मैंने यह पंक्ति लिखी थी कि यह पुस्तक कठिन है, तो मैंने बताया कि कठिन शब्द जो है इसकी विशेषता बता रहा है, तो ये विशेषण था, क्योंकि ये विशेषण बता रहा है, उसकी विशेषता बता रहा है, कैसा है, कठिन है, सुंदर है, बेकार है, कैसी भी। अब किसकी विशेषता बता रहा है? पुस्तक की बता रहा है, तो ये विशेष्य होता है। इसको समझें ध्यान से, बहुत आसान है। पुस्तक की विशेषता बताई जा रही है कि वो कठिन है, तो वो विशेषता है, यानी विशेषण है, ये विशेषण है। और पुस्तक की विशेषता बता जा रही है तो ये विशेष्य है। विशेषण जिस शब्द की विशेषता बताता है वो विशेष्य कहलाता है। जैसे नीला आकाश, छोटी पुस्तक एवं भला व्यक्ति में नीला आकाश की विशेषता है कि वो नीला है, तो ये विशेष्य है और ये विशेषण है। छोटी पुस्तक में पुस्तक विशेष्य है और ये विशेषण है। भला व्यक्ति में व्यक्ति जो है विशेष्य है, क्योंकि इसकी विशेषता बताई जा रही है कि वो भला है, तो वो विशेषण है। तथा आकाश, पुस्तक एवं व्यक्ति जो है वो विशेष्य है। तो आपको यहाँ पे ये बात भी पता लग गई कि विशेषण क्या है और विशेष्य क्या है। जिसकी विशेषता बताई जाए वो विशेष्य है, और जिसकी विशेषता बताई जा रही है जिस विशेषण शब्द से वो विशेषण है ही। तो नीला, और यहाँ पर ये नीला, भला, ये जो है ये सारे विशेषण हैं, और ये आकाश, पुस्तक, व्यक्ति जो है ये सब विशेष्य हैं। आगे बढ़ते हैं, विशेषण के प्रकारों को जानते हैं कि विशेषण के कितने प्रकार हैं। विशेषण पांच प्रकार के होते हैं।
विशेषण जो है वो पांच प्रकार के बताए गए हैं। पहला है गुणवाचक, दूसरा है संख्यावाचक, तीसरा है परिमाणवाचक, तीसरा है संकेतवाचक, चौथा है व्यक्तिवाचक। ये नाम से ही ये अपनी जानकारी दे रहे हैं, लेकिन एक एक करके जब अब हम इनके विषय में जानेंगे तो आप विशेषण के विषय में बेहतरीन तरीके से जान पाएंगे। तो विशेषण कितने हमारे? पांच प्रकार के हैं, गुणवाचक, संख्यावाचक, परिमाणवाचक। परिणाम नहीं है, ये परिमाण है, दोनों में फर्क है। परिणाम और परिमाण, इन दोनों में फर्क है। संकेतवाचक, व्यक्तिवाचक, एक एक करके इन सब के विषय में जानेंगे। पहला जो है वो है गुणवाचक। ऐसे शब्द जो किसी भी संज्ञा या सर्वनाम के गुण, दोष, रूप, रंग, आकार, स्वभाव अथवा दशा का बोध कराते हैं, उन्हें गुणवाचक विशेषण कहते हैं। और आप इन सारे विशेषणों को डेली लाइफ में यूज करते हैं, बस बारीकी से ध्यान देने की जरूरत है। जो गुणवाचक है वो क्या है? जिसमें विशेषता बताई जाती है हर तरीके से, उसके गुण दोष क्या है, उसका रूप कैसा है, उसका आकार कैसा है और उसका स्वभाव कैसा है, ये सारी चीज़ें जो है गुणवाचक विशेषण में आ जाती है। क्योंकि वो चाहे नकारात्मक हो चाहे सकारात्मक हो, वो किसी भी चीज़ की, वस्तु की, स्थान की, व्यक्ति की विशेषता बता रहा होता है। तो जैसे पुराना कमीज, पुराना में पुराना, अब कमीज कैसा है? पुराना है, तो ये गुणवाचक हो गया। कुत्ता कैसा है? काला है। आम कैसा है? मीठा है। अब आकार में भी आम टेढ़ा है बोल सकती हूँ मैं, आकार में वो कैसा है? टेढ़ा है। रंग आम पीला है तो वो उसकी विशेषता हो गई। रूप कैसा है? आम देखने में बहुत सुंदर है, रसीला है। तो ये सारे जो चीज़ें हैं वो गुणवाचक में आ गई। बहुत ही सिंपल था ये, बिल्कुल भी कठिन नहीं है। आगे अगला है संख्यावाचक विशेषण। संख्या यानी जिसमें हमें संख्या पता लगे। ऐसे शब्द जो किसी संज्ञा सर्वनाम की निश्चित और अनिश्चित संख्या, क्रम या गणना का बोध कराते हैं, वो संख्यावाचक विशेषण है। ये दो प्रकार के होते हैं, एक निश्चित संख्यावाचक जिसमें आपको डायरेक्ट काउंटेबल चीजें बताएंगे कि ये एक है, दो है या तीन है या चार, तो ये वो निश्चित हो गई, पक्की बात बता दिया कि पक्का है इतनी संख्या में ये। दूसरा है अनिश्चय, जिसमें पक्का नहीं है, कई, कुछ, बहुत, सब। तो कैसे अब आप जानेंगे, यहाँ पर पांच आम रखे हैं, यहाँ पर कई आम रखे हैं। तो जब मैं बोलूँगी कि यहाँ पर पांच आम रखे हैं तो पांच आम, आम की बात हो रही है और वो कितने हैं? पांच हैं, तो पांच शब्द जो है वो यहाँ पर संख्यावाचक विशेषण हो जाएगा। अब मैं बोलूँगी कई आम रखे हैं, बहुत सारे आम रखे हैं, कई, बहुत सारे और कुछ आम रखे हैं, सब आम रखे हैं, सारे आम रखे हैं, तो ये सारे क्या हो जाएंगे? काउंट नहीं बता रहे हैं कि कितनी मात्रा में है, तो वहां पर अनिश्चयवाचक संख्या हो जाएगी, तो वो वो भी विशेषण है। यानी जहां गिनती के रूप में भी आपको जानकारी दी जाए किसी भी वस्तु की, स्थान की, व्यक्ति की, तो वहां पर भी जो है विशेषण होता है, लेकिन कौन सा? संख्यावाचक विशेषण होता है। आगे बढ़ते हैं, अगला देखते हैं परिमाणवाचक। परिमाणवाचक में क्या होता है? ऐसे शब्द जो किसी वस्तु, पदार्थ या जगह की मात्रा को बताएं, तौल को बताएं, माप को बताएं, बोध कराते हैं, ये परिमाणवाचक विशेषण कहलाते हैं। परिमाण का मतलब ही होता है तौल।
नाप, मात्रा, तो इसी के लिए परिमाणवाचक है ये। तो जो भी किसी वस्तु, पदार्थ या जगह की मात्रा को, तौल को और माप को ब-, को बताए हमें, वो परिमाणवाचक विशेषण है। इसके दो भेद हैं। ये भी अब जब नाप तौल की बात करेंगे तो ये भी निश्चित होगी, संख्या में बताए जाएंगे और बिना संख्या के भी, तो निश्चित और अनिश्चित हो जाएंगे। जैसे दो लीटर दूध, पाँच किलो एवं तीन मीटर। अनिश्चित में यही हम थोड़ा बहुत कम ज़्यादा बातों का प्रयोग करते हैं। तो इस तरीके से परिमाण जो कि तौल की बातें बताता है और संख्यावाचक जो है वो संख्या की बातें बताएगा। अब आपको, आप कंफ्यूज होंगे कि अगर आपके सामने संख्यावाचक में भी एक, दो, दो, तीन, चार का प्रयोग होगा और परिमाणवाचक में भी आपके सामने दो, पाँच, तीन संख्याओं का प्रयोग होगा, तो आप कैसे पहचानेंगे? तो संख्यावाचक में किसी वस्तु के सामने मैंने लिखा दो आम, फिर मैं लिखूंगी दो किलो आम, तो इन दोनों में फर्क है। यहाँ सिर्फ दो आम की बात होगी और आम की यहाँ पे बात हो रही है, लेकिन मात्रा में वो दो किलो है, तो यहाँ पर ये फर्क है दोनों में। आप समझ रहे होंगे यहाँ पर कि हमने बात की कि, अ, संख्यावाचक विशेषण में और परिमाणवाचक विशेषण में हम डिफरेंस कैसे देखेंगे। तो दो आम या दो बच्चे मैं बोल देती हूँ, बच्चे तो दो यहाँ पर काउंट हो जाएंगे, लेकिन इनकी मात्रा तो नहीं बता सकते ना हम। तो यहाँ पर अब मैं लिखूँ दो लीटर दूध, तो जो लीटर यहाँ पर जो है एक नाप तौल की बात बताने वाली चीज़ आ गई और संख्या भी है। तो इस तरीके से यहाँ पर हमें संख्यावाचक विशेषण में और परिमाणवाचक विशेषण में फ़र्क करना है, ये हमें जानना है यहाँ पर, जो हमने डिफरेंस को यहाँ पर देखने की कोशिश की है। आगे बढ़ते हैं, अगले प्रकार को देखते हैं। तो हमने यहाँ पे पढ़ा परिमाणवाचक, जो कि संख्या भी बताएगा और बिना संख्या के भी रहेगा, लेकिन मात्राओं को, तौल को और माप को बताएगा। और इसके भी दो प्रकार हैं, निश्चित और अनिश्चित। तो इस तरीके से संख्यावाचक में भी दो प्रकार हैं, अनिश्चय और निश्चय, और परिमाणवाचक में भी अनिश्चित और निश्चित दो प्रकार हैं। अगला है संकेतवाचक। संकेत यानी संकेत की बात का प्रयोग यहाँ पर किया जाएगा। ऐसे शब्द जो सर्वनाम है किंतु वाक्य में विशेषण के रूप में प्रयुक्त हो रहे हैं। संकेतवाची शब्द ही जो है सर्वनाम का जहां भी प्रयोग हो आप उसको संकेत समझें, पहली बात। और किसी वस्तु के लिए प्रयोग हो, स्थान के लिए प्रयोग हो एक विशेषण की तरह, वो अभी हम बारीकी से समझेंगे कि इसमें हम फर्क कैसे कर पाएंगे।
ऐसे शब्द जो सर्वनाम है किंतु वाक्य में विशेषण के रूप में प्रयुक्त हो रहे हैं, संज्ञा की विशेषता को प्रकट कर रहे हैं, वो संकेतवाचक विशेषण है। क्योंकि मूल रूप में ये सर्वनाम है इसलिए ये विशेषण सार्वनामिक विशेषण भी कहलाते हैं। तो ध्यान रखें कि संकेतवाचक विशेषण जो है वो सार्वनामिक विशेषण भी कहलाते हैं, क्योंकि इनके लिए जो शब्द प्रयोग किए जाते हैं वो सर्वनाम ही होते हैं और क्योंकि वो विशेषण का काम करेंगे इसलिए वो सार्वनामिक विशेषण हो गए। तो आगे बात को बढ़ाते हैं, क्या समझाएंगे ये हमें। जैसे इस गेंद को मत फेंको, गेंद जो है यहाँ पर संज्ञा हो गई। अब संज्ञा की विशेषता बता रहा है ये शब्द इस। अब आपने देखा है कि संज्ञा और सर्वनाम क्या है कि कहीं पर जहां पर संज्ञा का इस्तेमाल ना करें हम वहां पर सर्वनामों का प्रयोग करते हैं, और सर्वनाम का प्रयोग जहां ना हो वहां पे हम संज्ञा का प्रयोग करते हैं। लेकिन आप यहाँ पर एक साथ दोनों को देखेंगे तो इसका मतलब जब आप संज्ञा और सर्वनाम दोनों को एक साथ देखेंगे तो आप तुरंत समझ जाएं कि यहाँ पर जो सर्वनाम है वो विशेषण की तरह इस्तेमाल हुआ है। तो आप देखेंगे इस गेंद को मत फेंको, किसको मत फेंको? गेंद को। तो गेंद यहाँ पे क्या है? संज्ञा है। किस गेंद को मत फेंको? इस गेंद को। स्पेसिफिकली किसी गेंद की बात की जा रही है कि इसी गेंद को मत फेंको, तो ये इस जो है यहाँ पर वो सर्वनाम है और विशेषण की तरह प्रयोग हो रहा है, इसलिए ये यहाँ पर सार्वनामिक विशेषण होगा और संकेतवाचक विशेषण होगा। अगला देखते हैं, उस पुस्तक को पढ़ो। आप देखेंगे पुस्तक को पढ़ो, पढ़ना है किसको? पुस्तक को। ये संज्ञा हो गया और संज्ञा के साथ ही आप देखेंगे सर्वनाम प्रयोग हुआ है, तो यहाँ पर ये उस जो है ये सर्वनाम सार्वनामिक विशेषण होगा। कोई सज्जन आए हैं, सज्जन किसी व्यक्ति की बात हो रही है, और तो यहाँ पर आप देखेंगे कि एक जातिवाचक संज्ञा का प्रयोग कर लिया गया है। तो इसके जब संज्ञा का प्रयोग हुआ है तो यहाँ पर आप देखेंगे साथ में सर्वनाम भी है और इसी के लिए ही ये प्रयोग किया जा रहा है, तो ये यहाँ पर क्या हो जाएगा? सार्वनामिक संज्ञा हो जाएगी, या फिर आप कहेंगे संकेतवाचक संज्ञा हो गई। आगे देखते हैं अगला उदाहरण। इन वाक्यों में आप देखते हैं, देखेंगे इसी तरीके से। अब आगे की बात बताई जा रही है कि इन वाक्यों में इस, उस तथा कोई जो है वो सारे जो है सार्वनामिक तथा संकेतवाचक विशेषण है। तो आप बात को ध्यान में रखेंगे कि संकेतवाचक विशेषण को सार्वनामिक विशेषण क्यों कहते हैं, क्योंकि इसके जो शब्द बताते हैं, जो विशेषण बनकर आते हैं वो सर्वनाम ही होते हैं, इसलिए वो सार्वनामिक विशेषण उसका नाम हो गया। पहली पहला पॉइंट याद हो गए। दूसरी बात कि हम इसको पहचाने कैसे, बहुत कठिन लगेगा, तो कह इसको पहचानना इसलिए आसान हो जाएगा कि संज्ञा और सर्वनाम कभी भी एक साथ प्रयोग नहीं होते हैं, लेकिन अगर संज्ञा के साथ सर्वनाम आ रहा है तो इसका मतलब कि वो सर्वनाम जो है यहाँ पर विशेषण की तरह प्रयोग हो रहा है। तो इस तरीके से हम पहचान जाएंगे कि ये संकेतवाचन संकेतवाचक विशेषण है या फिर सार्वनामिक विशेषण है। तो आगे बढ़ते हैं।
अगला है व्यक्तिवाचक, व्यक्तिवाचक विशेषण। व्यक्तिवाचक विशेषण क्या बताता है हमें? व्यक्तिवाचक विशेषण के अंतर्गत देखते हैं क्या जानकारी मिलेगी। ऐसे शब्द जो मूल रूप से व्यक्तिवाचक संज्ञा होते हैं किंतु वाक्य में विशेषण का कार्य कर रहे हैं, उन्हें व्यक्तिवाचक विशेषण कहते हैं। यद्यपि वे स्वयं संज्ञा शब्द हैं किंतु वाक्य में अन्य संज्ञा शब्द की ही विशेषता बता रहे हैं। जैसे बनारसी साड़ी, साड़ी जो है वो संज्ञा होगा, लेकिन बनारसी जो है, क्योंकि आप देखेंगे कि यहाँ पर वो किसी विशेष के साथ ही आ रहा है, इसकी विशेषता बनकर आ रहा है, साड़ी की विशेषता बनकर किस तरीके बनारस का बनारसी साड़ी और कश्मीर का कश्मीरी सेब, बीकानेरी भुजिया, ये सारी चीज़ें जो हैं आप देखेंगे किस तरीके से एक बनारस शब्द, कश्मीर, बीकानेर, ये सारे संज्ञा हैं, लेकिन ये इनके लिए विशेषता बन गए हैं। बनारसी जो है साड़ी के लिए विशेषता है, सेब, कश्मीरी जो है वो सेब के लिए विशेषता है, बीकानेरी जो है वो भुजिया के लिए विशेषता है। तो इसलिए ये यहाँ पर क्या हो जाएगा, व्यक्तिवाचक विशेषण, क्योंकि किसी एक व्यक्तिगत चीज की विशेषता बता रहा है वो, तो इसलिए यहाँ पर क्या हो गया, व्यक्तिवाचक विशेषण। होप आपको ये यहाँ पर चीजें समझ में आ रही होंगी। आगे बढ़ते हैं, अगली चीजें देखते हैं विशेषण के अंतर्गत ही। प्रविशेषण। प्रविशेषण क्या है? अब ऐसे शब्द जो विशेषण की विशेषता बतलाते हैं। अभी हमने देखा कि किसी वस्तु की विशेषता बता रहा है जो, वो विशेषण है, और ये वस्तु जो है विशेष्य हो जाएगा। अब ये जो प्रविशेषण है वो इस विशेषण की भी विशेषता बताएगा, इसलिए वो प्रविशेषण हो गया। ऐसे शब्द जो विशेषण की भी विशेषता बतलाते हैं प्रविशेषण कहलाते हैं। वह बहुत परिश्रमी है, वह जिसकी बात हो रही है उसकी विशेषता बताई जा रही है, परिश्रमी है, वो परिश्रमी है, ये इसकी विशेषता हो गई। कितना परिश्रमी है? बहुत परिश्रमी है, तो ये प्रविशेषण हो जाएगा। समझ गए आप यहाँ पर कि ये वह व्यक्ति बहुत परिश्रमी है। अब यहाँ पर वह शब्द जो है वो तो संज्ञा हो गया और सर्वनाम, संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताते हैं जो वो विशेषण है, और इसकी विशेषता बताई जा रही है कि वो परिश्रमी है, तो ये विशेषण हो गया। लेकिन वो कितना परिश्रमी है? बहुत, तो वो प्रविशेषण हो गया। या फिर वो बोले कि वह कम परिश्रमी है, तो परिश्रमी तो विशेषण रहेगा ही, लेकिन परिश्रमी की भी विशेषता जो बता रहा है वो प्रविशेषण ही रहेगा, चाहे अब आप यहाँ पर बहुत बोल लें या कम बोल लें या बहुत ज़्यादा बोल लें। तो जो इसकी भी विशेषता बताए, जो विशेषण की भी विशेषता बताए, वो प्रविशेषण है। और उदाहरण देखते हैं, शीला अति विनम्र लड़की है। किसकी बात हो रही है यहाँ पे? शीला की। कैसी है वो? विनम्र है, तो ये इसका विशेषण है। लेकिन कितनी विनम्र है? अति, यानी कि बहुत ज़्यादा, तो ये जो है यहाँ पर प्रविशेषण हो गया।
इन दोनों वाक्यों में परिश्रमी व विनम्र विशेषण है तथा बहुत और अति जो है वो प्रविशेषण है, तो इसलिए ये प्रविशेषण। तो प्रविशेषण विशेषण की भी जो विशेषता बताए वो प्रविशेषण है। आगे बढ़ते हैं। विशेषण की रचना। कुछ शब्द मूल रूप में विशेषण ही होते हैं, किंतु कुछ संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया तथा अव्यय शब्दों के साथ प्रत्यय को लगाकर विशेषण बनाए जाते हैं। कैसे बनाए जाते हैं? अब आपने अभी यहीं पर देखा है कि बनारस जो कि संज्ञा शब्द है, कश्मीर जो कि संज्ञा है, बीकानेर जो कि संज्ञा है, इसको हमने बनारस से बनारसी बनाया, कश्मीर से कश्मीरी बनाया, बीकानेर से बीकानेरी बनाया। और आपने देखा पीछे ही यहाँ पर मात्राएं जो कि प्रत्यय के रूप में जुड़ गई हैं, वो यहाँ पर प्रत्यय के रूप में जुड़कर किस तरीके से इसको क्या बना रही हैं, यहाँ पर वो बनाती हैं, इसको यहाँ पर विशेषण बना रही हैं इन सबको। ये सारे विशेषण बन गए। वही प्रक्रिया हम आगे पढ़ेंगे। तो आप देखेंगे कि यहाँ पर बताया जा रहा है संज्ञा से कैसे विशेषण बना जाता है। संज्ञा और प्रत्यय को जोड़कर विशेषण बनता है। संज्ञा और फिर उसके पीछे प्रत्यय जोड़ा जाएगा और वो विशेषण बनेगा। कैसे? रंग, राष्ट्र, स्वर्ण, बनारस, जयपुर, ये सारे संज्ञा शब्द हैं, इनमें हमने प्रत्यय जोड़ा। रंग में ईन यानी रंगीन, राष्ट्र में ई है राष्ट्रीय, स्वर्ण में इम स्वर्णिम, बनारस में ई बनारसी, जयपुर में ईया जयपुरिया। अब सर्वनाम से मैं में एरा यानी मेरा, तुम में हारा तुम्हारा। और क्रिया से कैसे बनाया? वंदन यानी वंदना करना, तो ये इसमें हमने ई प्रत्यय जोड़ा तो वंदनीय हो गया। लूट ये क्रिया है यानी लूटना, इसमें इरा जोड़ा तो लुटेरा। झगड़ा से आलू, झगड़ा से यहाँ पर आलू ऐड हुआ तो झगड़ालू बना। अब आप देखेंगे इनका प्रयोग कैसे हो विशेषण के रूप में। वह लुटेरा है तो ये संज्ञा है और ये इसकी विशेषता बता रहा है कि वो लुटेरा है, ये इसका विशेषण है। वो झगड़ालू है तो भी विशेषण हुआ। तो इस तरीके से विशेषण शब्दों का निर्माण होता है। अव्यय से विशेषण कैसे बनते हैं? बाहर में ई जोड़ा तो बाहरी, पीछे में ला जोड़ा तो पिछला। तो इस तरीके से ये सारे विशेषण यहाँ पर बनाए गए। तो इस भाग में हमें हमने विकार में आ, विकारी शब्दों में जो हमने आखिरी व्याकरणिक नियम था विशेषण, उसको हमने पढ़ा यहाँ पर। और साथ ही विशेषण के जो पांच प्रकार हैं वो भी आपने जाने, और विशेषण के पांच प्रकार, विशेषण क्या है ये जाना आपने। फिर आपने देखे उसके पांच प्रकार हैं।
उसके बाद हमने उस पांच प्रकारों की जानकारी ली, प्राविशेषण क्या है, फिर विशेषणों का निर्माण कैसे होता है, इन सब की जानकारी ली। होप आपको ये सारी चीज़ें यहाँ पर पसंद आई होंगी, आपको ये टॉपिक समझ में आया होगा हिंदी व्याकरण के अंतर्गत विशेषण का क्या महत्व है, इसका क्या अर्थ है और इसका हमारे आम जीवन में क्या लेना देना है, और इसके जो हिंदी व्याकरण के अंतर्गत जो नियम है, व्याकरणिक नियम है, वो कैसे प्रयोग में लाए जाते हैं और इनके नियम हैं क्या, आपको इस भाग में समझाने की कोशिश की गई है। अगर आपको video अच्छी लगती है तो इसको लाइक करें और शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, क्योंकि आपको ये व्याकरण, हिंदी व्याकरण की जो सीरीज़ है अब ऐसे ही नियम के साथ मिलेगी जिससे कि आप एक बार में हिंदी व्याकरण को बेहतरीन तरीके से समझ सकते हैं, चाहे आप अपने कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए तैयारी कर रहे हो, चाहे आप छोटी क्लासेस।